नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। Nitish Kumar अपने ही दांव में बुरे फंस गए हैं। Nitish Kumar को बड़ा धोखा देने की तैयारी BJP कर रही है। बताया यह जा रहा है कि Nitish Kumar को खत्म करने और पार्टी को खत्म करके जनाधार अपने पाले में लाने के लिए BJP एक रणनीति पर काम कर रही है। खबरें तो ये भी चल रही हैं कि Nitish Kumar से लोकसभा चुनाव के बाद BJP पल्ला झाड़ सकती है और इसीलिए जो BJP के नेता हैं वो लगातार Nitish Kumar पर हमलावर हैं। अब ऐसा होना चाहिए था कि Nitish Kumar जब BJP के साथ आ गए तो Nitish Kumar को डिफेंड करना चाहिए था, लेकिन BJP के बड़े-बड़े नेता Nitish Kumar पर हमला बोल रहे हैं। यहां तक कि Nitish Kumar की जो राजनीति है उसे खत्म करने की भी बात BJP के नेताओं की तरफ से की जा रही है। किसका क्या कुछ बयान है और किस तरीके से BJP के अंदर ही एक बड़ी रणनीति Nitish Kumar और जेडीयू को लेकर बन रही है, इस पर चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि लोकसभा चुनाव से पहले कैसे नीतीश को एक और तगड़ा झटका देने की तैयारी में BJP है। अब आप कहेंगे कि इससे पहले और कौन से बड़े झटके Nitish Kumar को मिल चुके हैं कि एक और बड़ा झटका BJP देने जा रही है। तो चलिए आपको बताते हैं कि जो गठबंधन की सरकार BJP और Nitish Kumar के Bihar में चल रही है उसकी क्या कुछ शर्तें थी, क्या कुछ शर्त Nitish Kumar ने BJP के सामने रखी थी और उसके बाद एक के बाद एक BJP ने सारी शर्तें दरकिनार कर दी। यहां तक कि BJP को Nitish Kumar पर भरोसा भी नहीं है। लेकिन जो सर्वे रिपोर्ट आई BJP की, जिसकी चर्चा हम लगातार करते आ रहे हैं और आपको बताते आ रहे हैं कि एक बड़ा सर्वे BJP के द्वारा कराया गया था और बताया यह जा रहा है कि वो सर्वे रिपोर्ट जैसे ही सामने आई उसके बाद BJP के होश उड़ गए और उसके बाद से लगातार Nitish Kumar को अपने पाले में लाने की कोशिश में BJP जुट गई और काफी दिनों से मशक्कत जो है वो BJP की तरफ से की जा रही थी। BJP मेहनत कर रही थी, अमित शाह इसीलिए Bihar पहुंचे हुए थे और उसके बाद जैसे ही Nitish Kumar राजभवन पहुंचे थे उसके बाद ये खबरें आने लगी कि Nitish Kumar इंडिया गठबंधन छोड़कर BJP के साथ आएंगे और एनडीए से मिलकर सरकार बनाएंगे, एनडीए में वो मिल जाएंगे। अब जब ये खबरें चली तो बताया गया कि नहीं, Nitish Kumar की तरफ से आश्वासन जो है वो दिया गया और ये कहा गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो लगातार इंडिया गठबंधन को ये कहते रहे कि ये सारी खबरें जो हैं वो फर्जी चल रही हैं, इस तरीके से आश्वासन उनके द्वारा दिया जा रहा था। लेकिन लालू और जो इंडिया गठबंधन में बाकी दल हैं वो इस बात से वाकिफ थे, उन्हें ये पता था कि Nitish Kumar पलटी मार सकते हैं। अब ऐसे में बड़ी रणनीति लालू यादव भी बना रहे थे। अब उस रणनीति को फेल करने के लिए BJP लालू यादव पर शिकंजा कस रही है, लगातार ईडी उन्हें समन भेज रही है, tejashwi yadav को भी समन भेजा जा रहा है, उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है और बताया तो यह भी जा रहा है कि चुनाव से पहले उन्हें जेल में भी डाला जा सकता है लालू यादव को, क्योंकि BJP उनसे घबराई हुई है। अब ये तो मसला हो गया एक और, लेकिन बड़ा मसला जो इस वक्त है, जो बड़ी खबर है Nitish Kumar को लेकर, उस पर बात करते हैं, उस पर चर्चा करते हैं और जो खुलासा हो रहा है और जो बताया जा रहा है उसके चलते जो अभी तक प्रकरण हुए हैं उस पर ध्यान देने की सबसे पहले जरूरत है। अब आप ये सोचेंगे कि Nitish Kumar अगर BJP में आए तो कुछ तो शर्तें उनकी रही होंगी BJP से, और BJP की भी कुछ शर्तें Nitish Kumar के लिए रही होंगी, लेकिन BJP की तो सारी शर्तें Nitish Kumar ने मान ली, लेकिन Nitish Kumar ने जो अपनी बात BJP के सामने रखी थी, BJP ने एक एक करके उन सभी को दरकिनार कर दिया। सबसे पहले तो खेल समर्थन पत्र पर हुआ। दरअसल Nitish Kumar ने यह कहा कि मैं इस्तीफा तो दे दूंगा, लेकिन पहले आप मुझे समर्थन पत्र दे दीजिए। और इसीलिए आप देखें तो Nitish Kumar कई घंटों से गायब थे और उस वक्त जो कुछ भी चल रहा था और लगातार इंडिया गठबंधन जो है वो बयान जारी करके ये कह रहा था कि हम संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी बयान दिया, लालू यादव ने भी फोन किया, लेकिन Nitish Kumar ने कोई भी जवाब नहीं दिया, क्योंकि Nitish Kumar को उस वक्त पता था कि BJP उन पर भरोसा नहीं कर रही है। और BJP उन पर इसलिए भरोसा नहीं कर रही थी क्योंकि Nitish Kumar का रिकॉर्ड जो है वो आप सभी के सामने है। कब वो किसके साथ हो जाएं, सुबह किसके साथ हैं, शाम को किसके साथ हैं, ये खुद नहीं पता Nitish Kumar को, ऐसा बताया जाता है। अब इसीलिए वहां पर जब भरोसा नहीं था तो Nitish Kumar wait and watch की स्थिति में थे कि जैसे ही समर्थन पत्र मिलेगा उसके बाद इस्तीफा दूंगा, लेकिन वो समर्थन पत्र BJP ने उन्हें दिया नहीं। समर्थन पत्र Nitish Kumar मांगते रहे, लेकिन BJP ने यह कह दिया कि आप पहले इस्तीफा दीजिए और उसके बाद आपको समर्थन पत्र मिलेगा। हुआ भी वही, पहले Nitish Kumar ने इस्तीफा दिया, उसके बाद उन्हें समर्थन पत्र दिया गया, जिसके बाद उन्होंने नई सरकार बनाई। लेकिन अब जब सरकार बनी उसके लिए भी कुछ शर्तें रखी गई थी Nitish Kumar के तरफ से, और इन शर्तों में ये थी, सबसे बड़ी शर्त ये थी कि सुशील मोदी को डिप्टी सीएम बनाया जाए। और बताया यह जाता है कि Nitish Kumar के वो बेहद करीबी हैं, भले वो वो BJP में, और इसीलिए जोड़ी जो है सुशील मोदी की और Nitish Kumar की अभी तक रही है। लेकिन BJP ने इस बार बड़ा दांव चल दिया और उन्होंने सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा को डिप्टी सीएम बना दिया। अब ये दोनों Nitish Kumar के धुर विरोधी माने जाते हैं, और धुर विरोधी इसलिए माने जाते हैं क्योंकि कई बड़े बयान दोनों के सामने आ चुके हैं। और सदन में जो कुछ भी हुआ था वो तो आप सभी को याद होगा, किस तरीके से बयानबाजी हुई और Nitish Kumar पर जमकर हमले किए गए थे, जिसके बाद Nitish Kumar ने BJP का दामन छोड़कर, यानी कि एक तरीके से एनडीए छोड़कर, उन्होंने BJP का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन उन्होंने जाकर बनाया और महागठबंधन में उन्होंने सरकार बनाई थी। तो सबसे बड़ा जो प्रकरण हुआ था वो उस वक्त वही हुआ था जब सम्राट चौधरी ने Nitish Kumar पर हमला बोल दिया था और उन्होंने तो यहां तक दावा कर दिया था कि पगड़ी वो तभी उतारेंगे जब Nitish Kumar को कुर्सी से उतार देंगे। हालांकि अभी सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए सब कुछ सही लग रहा है, BJP ने दरवाजे भी खोल दिए, अमित शाह का बयान जो है वो भी जुमला साबित हो गया और Nitish Kumar एक बार फिर से उनके साथ सरकार चला रहे हैं। लेकिन ये शर्त जो है Nitish Kumar की तरफ से रखी गई थी कि सुशील मोदी को आप डिप्टी सीएम बना दीजिए, लेकिन BJP ने साफ मानने से इनकार कर दिया। अब खबरें ये भी है, बताया ये भी जा रहा है कि सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा जो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं वो Nitish Kumar को ही अंदर ही अंदर खत्म करने के लिए रणनीति पर काम कर रहे हैं। तो BJP ने कहा था कि बदला तो लेंगे और इसीलिए खबरें चल रही हैं, बताया जा रहा है कि BJP अब बदला लेने के मोड में है और उसी मोड में काम कर रही है, उसी एक्शन मोड में उसका, उसकी रणनीति जो बन रही है, उसका प्लान जो है वो तैयार हो रहा है। अब इसके साथ ही एक और बड़ी शर्त जो है वो रखी गई थी Nitish Kumar की तरफ से कि विधानसभा का चुनाव लोकसभा के चुनाव के साथ करवा दिया जाए। बताया यह जाता है कि यह शर्त Nitish Kumar की थी, लेकिन BJP ने इसे भी मानने से इनकार कर दिया। तो ये बड़े झटके Nitish Kumar को पहले ही लग चुके हैं। लेकिन Nitish Kumar अभी भी ये कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था। गठबंधन का नाम जो इंडिया रखा गया वो भी हमने नहीं सुझाया था, हमने नहीं दिया था, हम तो लोगों को एकजुट कर रहे थे, लेकिन हमें वहां पर काम नहीं करने दिया गया। तमाम चीजें जो है उनके तरफ से कही जा रही हैं। अभी भी Nitish Kumar उन्हीं बयानबाजी पर एक तरीके से टिके हुए हैं और साथ ही Nitish Kumar ये भी कह रहे हैं कि अब हम जिसके साथ आ गए हैं उसी के साथ रहेंगे। लेकिन अंदर खाने खबर यह है कि जिसके साथ Nitish Kumar हैं वही उन्हें खत्म करने की प्लानिंग पर काम कर रहा है। अब ऐसे में Nitish Kumar का जो बयान आया है, ताजा बयान, वो आपको सुनाते हैं। और एक और कौन सा बड़ा झटका Nitish Kumar को BJP देने जा रही है, किस धोखे की बात हो रही है, उस पर हम आपको बताएंगे, उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले Nitish Kumar का ताजा बयान जो आया है वो सुनाते हैं, सुनिए।
क्या मतलब है? हम तो नाम भी कह रहे थे कुछ दूसरा उन लोगों को, अब वो अपना कर दिया था। हम तो बोल दिए थे कि ये नाम ठीक नहीं है तो अपना कर दिया, तो हम कहे ठीक है। अब बाद में हालत देख न लिए, हम तो कितना कोशिश कर रहे थे, एक काम करवे नहीं किया, एक काम नहीं कर रहा था। आज तक तय किया कि कौन पार्टी कितना लड़ेगी, कुछ नहीं। हम तो फिर छोड़ दिए कि भाई छोड़ो भाई, और छोड़ करके हम अपना आ गए। तो जिनके साथ हम पहले से थे उनके साथ आ गए, अब सब दिन हम इधरे रहेंगे। और हम हम आप सोच लीजिए, खाली Bihar के विकास के काम में लगे रहते हैं, लगे रहेंगे सबके हित में, और आप लोगों का भी नमन करते हैं।
तो आप सुन रहे थे Bihar के सीएम Nitish Kumar को, और ये वही Nitish Kumar हैं जो ये कह रहे थे कि मर जाना कबूल है लेकिन इनके साथ जाना कबूल नहीं है। तो खैर होता है, राजनीति में ऐसा ही होता है, जैसा कि BJP कह रही है कि राजनीति में कभी भी किसी के लिए दरवाजे बंद नहीं होते हमेशा के लिए। भले ही अमित शाह भरे मंच से ये बातें कर रहे हों और जनता को आश्वासन दे रहे हों, लेकिन उसके बाद वो सब कुछ जुमलेबाजी हो जाती है। लेकिन अब चलिए बात करते हैं कि क्या कुछ धोखा देने की प्लानिंग चल रही है। अब क्या प्लानिंग है उसके बारे में बताएंगे, उससे पहले एक और बड़ा बयान जो है उस पर डिस्कशन कर लेते हैं, और बयान जो है वो Bihar से ही है। अब BJP नेता Abdul Rahman का यह कहना है कि साल 2014 के लोकसभा चुनाव में जब अकेले दम पर चुनाव लड़ा गया तो एनडीए को 31 सीटें मिली थी और जेडीयू सिर्फ और सिर्फ दो सीटें सीटों पर सिमट गई थी, यानी Nitish Kumar को सिर्फ दो सीटें मिली थी। अब ऐसे में 2019 का जब लोकसभा का चुनाव आता है, जब वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर लड़ते हैं, उनके चेहरे पर लड़ते हैं, एक तरीके से गठबंधन में लड़ते हैं, तब वो 16 सीटें ले आते हैं। सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ते हैं और 16 सीटें वो जीत कर आते हैं। BJP को 17 सीटें मिलती है और 6 सीटें जो हैं एलजेपी को मिलती हैं। अब एलजेपी और ये Nitish Kumar की जो पार्टी है और BJP गठबंधन में चुनाव लड़ती है तब यह आंकड़ा सामने आता है। ये कहना है Abdul Rahman का कि जब मोदी के नाम पर ये चुनाव लड़ते हैं तब इन्हें 16 सीटें मिलती हैं, लेकिन जब ये अपने अकेले दम पर लड़ रहे थे तब इन्हें दो सीटें मिल रही थी और जो आरजेडी थी वो भी ऐसे ही दो चार सीटों पर ही सिमट गई थी। अब इसके साथ ही उनका ये भी कहना है कि अब अगर जेडीयू BJP के साथ लड़ती है तो फिर से उसे ज्यादा सीटों पर लड़ने का मौका मिलेगा। ऐसे में मोदी के नाम पर वो फिर से जीत कर आ जाएंगे और अगर ऐसा नहीं होता तो वो दो से चार सीटों पर ही सिमट जाते और विधानसभा में तो वो पूरी तरीके से खत्म हो जाते। ये बयान Abdul Rahman का है जो कि BJP के नेता है। अब आप सोचिए कि इस तरीके से जब एक सहयोगी उनका सरकार में है और उनके साथ वो सरकार चला रहे हैं, ऐसे में ये बयानबाजी ये दिखाती है कि ये Nitish Kumar की औकात BJP की तरफ से बताई जा रही है। जेडीयू की क्या औकात है और कितनी सीटें Bihar में मिलने जा रही हैं लोकसभा में, ये BJP पहले से ही बता रही है। अब ऐसे में तो बताया ये भी जा रहा है कि सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा भी खुश नहीं है। सम्राट चौधरी तो इस रणनीति पर काम कर रहे हैं कि कैसे Nitish Kumar को खत्म किया जाए और इसीलिए ये बयानबाजी BJP के नेता कर रहे हैं। BJP के नेता ये बता रहे हैं कि Nitish Kumar को कितनी सीटें मिलनी चाहिए। हालांकि माहौल जो है वो ये बना हुआ है, लेकिन Nitish Kumar सत्रह सीटों पर दावा ठोक सकते हैं और ये दावा जो है वो इंडिया गठबंधन में, में भी उनका था कि सत्रह सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे और वही सीटों की मांग जो है वो यहां पर कर सकते हैं, लेकिन BJP इतनी सीटें उन्हें देने नहीं जा रही। जो हमारे पास खबरें आ रही हैं, जो चर्चाएं चल रही है, उसमें बताया यह जा रहा है कि जेडीयू को सिर्फ और सिर्फ दस से बारह सीटें मिल सकती हैं। एलजेपी को छह, जो कि पहला ही आंकड़ा है, पहले ही छह सीटें मिली, सीटें मिली थी और इस वक्त पशुपति पारस और चिराग पासवान दोनों का अलग अलग गुट है, तो ऐसे में जो आंकड़े हैं वो हो सकते हैं चार दो के, पांच एक के या तीन तीन के हो सकते हैं दोनों में, लेकिन छह सीटें जो है वो एलजेपी को मिलने जा रही हैं। आरएलजेडी जो है उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी, उसको भी दो सीटें मिल सकती हैं। इसके साथ ही हम जो जीतन राम मांझी की पार्टी है उसको भी दो सीटें मिल सकती हैं, भले ही उसके चार विधायक हैं, क्योंकि इंडिया गठबंधन में आने का उसको न्योता मिल गया है हमको और बताया जा रहा है कि तीन सीटें लालू जो है वो ऑफर कर रहे हैं। ऐसे में BJP बिल्कुल भी चांस नहीं लेगी कि कोई भी उसका सहयोगी जो है वो जाए, इसीलिए दो सीटें हमको भी दी जा सकती हैं। और वहीं पर वीआईपी मुकेश सहनी की जो पार्टी है उसको भी अपने गठबंधन में लाने की कोशिश जो है वो BJP कर रही है। हालांकि बताया यह भी जा रहा है कि वो इंडिया गठबंधन की तरफ भी जा सकते हैं। अब ऐसे में ये आंकड़े जो हैं वो Bihar से निकलकर सामने आ रहे हैं। तो Nitish Kumar जो अभी तक बड़ी-बड़ी मांगे रख रहे थे BJP के सामने और हर मांगों को दरकिनार किया गया, अब सीटों में भी वो गच्चा खाने जा रहे हैं और जो सीटों की मांग उनके तरफ से की जा रही है वो BJP उन्हें देने वाली नहीं है और इसके लिए पूरी तरीके से माहौल भी तैयार कर लिया गया है। लगातार ये बताया जा रहा है कि औकात क्या है जेडीयू की, वो दो से चार सीटों पर लड़ने की ही है और विधानसभा में तो वो पूरी तरीके से खत्म है। अब ऐसे में आप ये सोच रहे होंगे कि बस इतनी सी ही बात है, तो इतनी सी बात नहीं है। बात एक और बड़ी ये है कि BJP के बड़े-बड़े नेता तो ये भी कह रहे हैं कि जो राजनीति Nitish Kumar कर रहे हैं उसे खत्म होनी चाहिए, वो राजनीति खत्म होनी चाहिए। Nitish Kumar की राजनीति को ही खत्म करने की बात चल रही है। दरअसल दिलीप घोष जो बंगाल के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं BJP के, उनका बड़ा बयान आया है। उनका जो बयान है वो आपको दिखाते हैं। देखिए किस तरीके से उनका ये कहना है कि आमतौर पर एक जन राजनेता जो होता है वो पांच साल के कार्यकाल के दौरान एक बार सीएम पद की शपथ लेता है, लेकिन Nitish Kumar ऐसे राजनेता हैं जो पांच साल के कार्यकाल के दौरान कम से कम दो या तीन बार शपथ लेते हैं और वो भी हर बार अलग-अलग दलों के साथ मिलकर सरकार बनाते हैं। इसके साथ ही उनका यह भी कहना है कि मुझे लगता है कि यह राजनीतिक अवसरवाद है और अब समय आ गया है कि ऐसी चीजें बंद होनी चाहिए। ये बड़ा बयान जो है वो दिलीप घोष का है। अब ऐसे में आप सोचिए कि Nitish Kumar BJP के साथ हैं और सरकार बनाए हुए और सरकार चला रहे हैं। एक तरीके से वो ये कह रहे हैं कि हम उन्हीं के साथ हैं, जिनके साथ आ गए हैं अब उन्हीं के साथ रहेंगे। एक तरफ से वो ये बातें कर रहे हैं, दूसरी तरफ वही BJP के नेता जो है वो ये कह रहे हैं कि ये राजनीति ही खत्म होनी चाहिए, Nitish Kumar की जो राजनीति है इसे खत्म होनी चाहिए। तो Nitish Kumar को खत्म करने की प्लानिंग जो है वो कहीं ना कहीं बन रही है। इसीलिए इस बात पर चर्चा चल रही है कि लोकसभा चुनाव के बाद नहीं, लोकसभा चुनाव में ही Nitish Kumar को ठिकाने लगाने की कोशिश जो है वो BJP कर रही है। इसीलिए उसके कार्यकर्ता, इसीलिए उसके नेता इस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं और सीटों का जो बंटवारा है उसमें भी गच्चा Nitish Kumar को मिलने वाला है। तो Bihar का समीकरण कुछ ऐसा है, इंडिया गठबंधन से नाता तोड़कर Nitish Kumar बुरी तरीके से फंस चुके हैं। अब देखना यह होगा कि क्या कुछ आगे इनका कदम होता है, क्या कुछ जेडीयू Bihar में करता है, लेकिन अभी स्थिति यही बनी हुई है। तो देखते रहिए db live, मैं आंचल।